Hello everyone, this is Nitasha Chaturvedi and welcome to all on our YouTube channel that is Easy Learning 247. जैसा कि आपको लास्ट क्लास में मैंने BCD, excess 3, decimal binary इन कोड्स के बारे में बताया था। जिन लोगों ने लास्ट वीडियो नहीं देखी है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। भाई मैं KVS PGT computer science की क्लासेस ले रही हूँ और आप लोग प्लेलिस्ट में जाके KVS PGT computer science का आपको एक फोल्डर मिलेगा जिसमें अभी तक की टोटल 16 वीडियोस हैं और आज 17 लेक्चर है, तो आप लोग सारी वीडियोस देख सकते हैं जिससे कि आप लोगों का जो डाउट है, आप लोगों की जो तैयारी है वो बूस्टअप हो सके। सो विदाउट टाइम वेस्ट करें हम लोग आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास का टॉपिक है कि बाइनरी से हमें चेंज करना है ग्रे कोड में और ग्रे से बाइनरी। अब कह रहे होंगे आप मैम ये टेबल क्यों बनाई हुई है, इस टेबल का क्या सेंस है? तो भाई ये टेबल इसीलिए बनाई है ताकि आपको डिफ्रेंशिएट समझ में आए। जो हम लोग का बेसिकली ग्रे कोड होता है उसको हम लोग यूनिट डिस्टेंस कोड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? Unit distance code. इसको हम ग्रे कोड को साइक्लिक कोड भी बोलते हैं, यूनिट डिस्टेंस कोड भी बोलते हैं, साइक्लिक कोड भी बोलते हैं और ये के मैप में यूज होता है। अब ये के मैप क्या होता है ये मैं जब डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ाऊंगी कंप्लीट तब आपको ये सारे धीरे धीरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। इतना भी समझिए, ये डिस्टेंस के ऊपर वर्क करता है, यूनिट डिस्टेंस के ऊपर वर्क करता है, इसे साइक्लिक कोड भी बोलते हैं, ग्रे कोड, ठीक है। के मैप में ये यूज होता है, इतना आपको याद रखना है। अब ये इसके ये कन्वर्जन कैसे करते हैं बाइनरी से ग्रे कोड में, ग्रे से बाइनरी में, तो देखते हैं, आपको डिफरेंशिएट समझ में आएगा। ये टेबल इसीलिए बनाई है ताकि आपको ये समझ में आए कि जीरो का B C D B zero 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 और ये सब आपको क्लियर हो जाए। Is it okay? चलिए पहले मैं कन्वर्जन सिखा देती हूँ कि कोई नंबर मैंने लिखा है सपोज 11001, ये मैंने बाइनरी नंबर लिखा है। अब मुझे इसे ग्रे कोड में कन्वर्जन करना है सपोज, तो मैं क्या करूंगी भाई, ग्रे कोड में कन्वर्जन करने के लिए ग्रे कोड में, ठीक है, तो ये हमारी बिट आपको सबको पता है, इसे बोलते हैं एमएसबी। तो एमएसबी को मुझे रखना होता है सेम एज it is, तो एमएसबी सेम की। अब इन दोनों का करते हैं एक्सॉर। एक्सॉर के बारे में आपको ऑलरेडी पता है कि एक्सॉर में क्या करते हैं, जीरो जीरो का एक्सॉर होता है जीरो, वन जीरो का एक्सॉर होता है वन, जीरो वन का वन और वन वन का इज जीरो। एक्सॉर में सेम डिजिट, सेम जो डिजिट होती है उसका जो एक्सॉर होता है वो वन आता है, जीरो आता है और डिफरेंट का वन। सेम डिजिट यानी जीरो जीरो और वन वन जब भी होंगे तो एक्सॉर जीरो होगा और वन जीरो या जीरो वन होंगे तो उसका एक्सॉर वन होगा। अब इसका, ये मैंने क्यों बताया दोबारा से, क्योंकि इसका एक्सॉर का इधर बहुत ज्यादा यूज है। देखिए एमएसबी को मैंने सेम लिखा, अब इस इन दोनों को, यानी ये देखिए इन दोनों को मुझे इन दोनों का वन वन का एक्सॉर क्या हो जाएगा, जीरो। Is it okay? अब मैं ऐसे ही चलती रहूंगी। अब इस जीरो वन का एक्सॉर वन, अब इस वन जीरो जीरो का एक्सॉर जीरो, अब इस जीरो वन का एक्सॉर इज वन। बात समझ में आई? तो one zero one zero one हो गया इस बाइनरी का ग्रे कोड। एग्जाम्पल मैंने बोला वन जीरो वन जीरो, ये मेरा कोई बाइनरी कोड है, मुझे इसका ग्रे निकालना है। क्या करूंगी, एमएसबी सेम, अब इस जीरो वन का एक्सॉर करेंगे तो वन, क्योंकि जीरो वन का एक्सॉर देखिए वन, अगेन वन जीरो का XOR is one, again zero one का एक्सॉर इज वन। ठीक है, तो इसका ये ग्रे। आपको ये समझ में आया होगा कि बाइनरी से हम लोग ग्रे कोड कैसे कन्वर्ट करते हैं और अब ग्रे से बाइनरी कन्वर्ट करेंगे। नहीं समझ में आया तो पहले एक बार और बाइनरी से ग्रे कोड में कन्वर्ट करके देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये डिजिट ली है, ये तो जीरो वन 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 ये बाइनरी है, मुझे इसे ग्रे कोड में कन्वर्ट करना है। क्या करेंगे भाई, एम एस बी सेम, जीरो का जीरो, इन दोनों का ग्रे कोड निकालेंगे तो जीरो और वन का ग्रे कोड क्या होता है भाई, वन। अब इन दोनों का निकालेंगे, वन वन का grey code zero, again one one का ग्रे, वन वन का ग्रे कोड, वन वन का एक्सॉर जीरो। ठीक है, इज इट ओके, समझ में आया? तो देखिए भाई ये इसका ग्रे कोड आ गया और यही आ रहा है। अगर मुझे इसका अपोजिट करना हो, ग्रे से बाइनरी, ग्रे से मुझे इस कोड से किस में चेंज करना है, बाइनरी में, कैसे करेंगे, एमएसबी को सेम लिखते हैं, लिख लिया। अब इन दोनों का एक्सॉर करेंगे तो जीरो और वन का एक्सॉर क्या हो गया, वन। ठीक है, जीरो वन का एक्सॉर क्या हो गया, वन। समझ में आ रहा है? अब इस वन से इस थर्ड नंबर वाली डिजिट का, इस सेकंड से इस थर्ड का एक्सॉर करेंगे, वन और जीरो का अगर मुझे एक्सॉर करना है तो वन और जीरो का एक्सॉर इज वन। अब ये जो वन है इससे इस लास्ट वाली बिट का एक्सॉर करेंगे तो वन और जीरो का एक्सॉर इज वन। तो ये आ गया मेरा बाइनरी, वापस से देख सकते हैं आप लोग। इज इट ओके? तो ये सबको समझ में आ गया होगा कि कैसे कन्वर्ट करते हैं, खुद से करके देखिएगा और अगर नहीं समझ में आएगा तो कमेंट सेक्शन में वही क्वेश्चन पूछेगा, मैं आपको कल की क्लास में, नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी। एक क्वेश्चन मैंने लास्ट क्लास में गलत कर दिया था, उसका आंसर मैं आज देती हूँ। नाइन्टी टू का मुझे एक्सेस थ्री कोड बताना था, तो मैं नाइन्टी टू का एक्सेस थ्री कोड बता दे रही हूँ। लास्ट क्लास में मैंने आंसर गलत लिख दिया था, उसके लिए सॉरी। देखिए भाई नाइन्टी टू था, मुझे इसका एक्सेस कोड बताना था, तो मैंने कहा था नाइन का अलग बीसीडी लिखते हैं तो वन जीरो जीरो वन, टू का अलग बीसीडी लिखेंगे तो जीरो जीरो वन जीरो। और एक्सेस थ्री के लिए क्या करना है, दोनों में ही थ्री को, थ्री के कोड को ऐड करना है, यानी जीरो जीरो वन वन और इधर भी जीरो जीरो वन वन, इनको ऐड करा। देखिए zero one one, one one को zero, one one is zero, is carry one, तो वन जीरो जीरो वन हो गया। फिर zero one one is zero, one one is zero और फिर कैरी इधर वन वन और वन। ये हो गया हमारा नाइन्टी टू का एक्सेस थ्री कोड। ये लास्ट क्लास में मैंने इसका आंसर गलत लिख दिया था, तो इसीलिए मैंने आज करेक्ट किया है, उसके लिए सॉरी। और ऐसे ही अगर मैं कोई गलती भी करती हूँ भाई, जल्दी जल्दी में बोलते बोलते कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हम कुछ लिख देते हैं अलग और बोल देते हैं अलग, तो वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि ऐसा ना हो, फिर भी अगर कुछ हो तो मुझे अच्छा लगता है कि आप लोग मुझे बताते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। कल की क्लास में हम आगे का टॉपिक करेंगे और कोई भी इस टॉपिक से रिलेटेड डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। कल की क्लास नेक्स्ट क्लास करेंगे, अ, दूसरा टॉपिक करेंगे और आपके जो डाउट हैं वो भी क्लियर करूंगी। अ, अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much, good night.